Hello students, so our question is a body traveling along a straight line transverse one third of the total distance with a velocity of 4 meter per second. यानी ये कोई टोटल डिस्टेंस है, इसका वन बाई थर्ड। अब देखो सिंपल सी बात है, अगर उसने वन थर्ड बोला है ना तो आप टोटल डिस्टेंस को क्या मानो, थ्री एक्स मानो। इससे क्या होगा, इससे आपका एलसीएम लेने का जो टेंशन है वो खत्म हो जाएगा। अब थ्री एक्स डिस्टेंस है, इसका वन थर्ड कितना हो गया, एक्स। तो एक्स डिस्टेंस को उसने किस वेलोसिटी से ट्रेवल किया, फोर मीटर पर सेकेंड से, कोई दिक्कत नहीं। The remaining part of the distance was covered with a velocity two metre per second for half of the time. यानी यहाँ से यहाँ तक पहुँचने का टाइम कितना मान लिया, हाफ ऑफ द टाइम, यानी आधे टाइम तक वो किससे चला, टू मीटर पर सेकेंड। तो मान लो यहाँ से यहाँ तक का टाइम कितना है, टू टी मान लो। तो टी टाइम तक किस वेलोसिटी चला, यहाँ से यहाँ तक का टाइम कितना है, टी। टी टाइम तक किस वेलोसिटी चला वो, सिक्स मीटर पर सेकेंड। और अगले टी टाइम तक किस वेलोसिटी चला वो, नहीं नहीं हाँ टू मीटर पर सेकेंड, ये टू मीटर पर सेकेंड है। और बाकी के आधे टाइम किस वेलोसिटी चला वो, सिक्स मीटर पर सेकेंड। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको इसका क्या निकालना है, एवरेज वेलोसिटी निकालना है, ठीक है। अब एवरेज वेलोसिटी क्या होती है, सबसे पहली बात तो ये करें, total distance divide by total time. Velocity पूछा है तो total displacement divide by total time. Straight line में है तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में कोई डिफरेंस नहीं होता, ठीक है। तो टोटल कितना हो जाएगा ये, थ्री एक्स। अब टाइम, तो टोटल टाइम यहाँ तो कितना है, टू टी टाइम है, और यहाँ टाइम हमें नहीं पता, तो हमें तो ये तो पता है ना कि भैया स्पीड इज इक्वल टू या velocity is equal to displacement divide by time होता है। तो टाइम क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाई वेलोसिटी, तो टाइम हो जाएगा एक्स डिवाइड बाई फोर। इसमें कोई डाउट नहीं है। अब देखो एक्स हमने खुद ही माना है और एक्स से एक्स हमको उड़ाना भी है, तो टी को क्या करो, एक्स की टर्म में लेके आओ। तो भाई अगर ये डिस्टेंस एक्स है, ये टोटल डिस्टेंस थ्री एक्स है, तो ये बाकी बची डिस्टेंस कितनी बची, टू एक्स। और टू एक्स डिस्टेंस है तो टू एक्स डिस्टेंस क्या होता है, ये टू एक्स डिस्टेंस किसके बराबर होगी, वेलोसिटी इंटू टाइम के। तो यहाँ से टू एक्स डिस्टेंस जो होगी वो इस डिस्टेंस और इस डिस्टेंस के एडिशन के बराबर होगी। तो ये डिस्टेंस कितना होगा, टू इंटू टी, तो is equal to two into T, और ये कितना होगा, सिक्स इंटू टी, तो प्लस सिक्स इंटू टी। तो two x is equal to हो गया आपके पास एट टी। तो टी की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, two x divide by eight, यानी आपका एक्स डिवाइड बाई फोर। तो टी की वैल्यू यहाँ एक्स बाई फोर रख दें तो एक्स एक्स खत्म हो जाएगा यहाँ पर। So three x divide by x divide by four plus two into x divide by four, तो ये एक्स बाई टू हो गया, या फिर फोर एलसीएम ले लो, सिंपल बन रहा है तो फोर एलसीएम आ जाएगा। यहाँ पर नीचे फोर एलसीएम आ गया, ऊपर थ्री एक्स ऑलरेडी है ही सही, फोर एलसीएम आया तो एक्स प्लस टू एक्स, ये हो जाएगा आपका थ्री एक्स। एक्स से एक्स खत्म हो गया तो ये फोर ऊपर पहुँच जाएगा, तो three by three into four, तीन से तीन खत्म हो गया, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका फोर मीटर पर सेकंड, जो कि ऑप्शन नंबर बी में प्रेजेंट है, ठीक है।